वेल गाइस, आज की इस video के अंदर हम mpokket के थ्रू बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस में loan Apply करने वाले हैं। और भैया आप यकीन नहीं मानोगे, आप यहाँ पे सिर्फ एक गलती कर रहे हो जिसकी वजह से मेरा भी loan रिजेक्ट हो गया था। फिर मैंने एक ट्रिक का यूज किया और उसके बाद फिर मैंने अपने दोस्त का loan Apply किया, भाई उसका सिविल स्कोर मेरे से भी गया गुजरा है, फिर भी उसका loan अप्रूव हो गया। आप यहाँ पे प्रूफ देख सकते हो। तो भाई video के बिना स्किप करे देखना। तो फिर चलो कार्यक्रम स्टार्ट करते हैं। अब यार देखो, video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ी बहुत डिटेल बता देता हूँ, क्योंकि भाई मेरे पास एक कमेंट ऐसा भी आया था कि उस बंदे ने अपना loan Apply किया था पचास हजार का सोच के और उसको loan मिला बीस हजार का। तो भाई वहां पे उसका सिविल भी डाउन हुआ, प्लस में उसकी जितनी रिक्वायरमेंट थी उसको उतने पैसे भी नहीं मिले। तो एक बार मैं आपको बता देता हूं कि आप इस एप्लीकेशन से मिनिमम और मैक्सिमम कितना पैसा ले सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो mpokket का यूज करके आप मिनिमम पांच सौ रुपए ले सकते हो और मैक्सिमम तीस हजार रुपए तक भी आप ले सकते हो। और उसके बाद अगर बात करें हम चार्जेस की, तो आप यहाँ पे देख सकते हो इंटरेस्ट रेट जो है वो आपका जीरो परसेंट से लेके और चार परसेंट तक हर महीने जाता है। ध्यान रखना ये मंथली इंटरेस्ट रेट है, ईयरली नहीं है। उसके बाद अगर बात करें टेन्योर की, तो देख सकते हो इकसठ दिन, यानी कि वही बोल सकते हो आप दो महीने से लेके और एक सौ बीस दिन तक। अब यार देखो, मैं आपको loan तो अप्लाई करके दिखा दे रहा हूं, लेकिन बस मेरी इतनी सी रिक्वेस्ट है कि जब तक मेरे को loan ना मिले तब तक आप भी loan के लिए अप्लाई मत करना। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जैसी mpokket application download करके उसको ओपन किया, यहाँ पे आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको सिंपली गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपके पास थोड़ी बहुत टर्म एंड कंडीशन आ रही होंगी और इसके बाद आपके पास परमिशन अलाउ करने का ऑप्शन आ जाएगा। लेकिन यार देखो, मेरे को यहाँ पे एक बात खटकी कि ये लोग सोशल अकाउंट की इंफॉर्मेशन क्यों लेना चाह रहे हैं, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि जब तक मेरे को सक्सेसफुल loan नहीं मिल जाता तब तक आप भी अप्लाई मत करना। लेकिन भाई देखो, मैं अप्लाई कर देता हूं। यहाँ पे मैंने सारी टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करके सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। अब उसके बाद आपके पास गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आ जाएगा, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अपना फोन नंबर एंटर करना है, उसके बाद आपके फोन नंबर पे ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। और उसके बाद आपको दोबारा से कुछ परमिशन अलाउ करनी पड़ेगी, पहली एसएमएस की और दूसरी इंस्टॉल एप्लीकेशन की, यानी कि आपके फोन के अंदर जितनी भी एप्लीकेशन इंस्टॉल है उसकी भी इंफॉर्मेशन इन लोगों के पास चली जाएगी। तो भाई देख सकते हो मैं थोड़ा रिस्क ले रहा हूं, मैं सिंपली एग्री कर देता हूं। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही एग्री करते हैं उसके बाद ये पूछ रहे हैं कि आप स्टूडेंट हो, सैलरीड पर्सन हो या फिर कोई सेल्फ एम्प्लॉयड हो। देखो भाई आप इनमें से कुछ भी हो, लेकिन अगर आप स्टूडेंट हो ना तो इसके लिए मैं आपको एक बाद में सॉल्यूशन बताने वाला हूं। खैर अभी मैं सेल्फ एम्प्लॉयड करके प्रोसीड करता हूं। और यहाँ पे पूछ रहा है कि अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड या फिर कोई सैलरीड पर्सन हो तो आपकी इनकम कैसी आती है, आपके बैंक अकाउंट में या फिर कैश या फिर चेक के थ्रू। तो भाई इनमें से मैं बैंक अकाउंट चूज करके प्रोसीड कर देता हूं। उसके बाद आपके पास रेफरल कोड डालने का ऑप्शन आ रहा है। अब यार देखो अगर आपके पास है तो डाल देना, वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको लैंग्वेज चूज करके सिंपली प्रोसीड कर देना है। तो भाई फाइनली यहाँ पे आप देख सकते हो हम mpokket के होम पेज पे आ चुके हैं और यहाँ पे मेरे को अपनी एलिजिबिलिटी भी बताई जा रही है कि मैं 500 से लेके और 20,000 तक भी loan Apply कर सकता हूं। और मेरे पे अभी अवेलेबल क्रेडिट लिमिट जीरो है, यानी कि जब हम अपना पैन कार्ड वगैरह डाल लेंगे तो ये लिमिट मेरी इंक्रीज हो जाएगी। और यहाँ पे आपको इंस्टेंट पैंतालीस हजार का भी loan मिल सकता है। लेकिन भाई ऐसा होता नहीं है कभी, सिर्फ आपको यहाँ पे बीस हजार या पच्चीस हजार तक ही मैक्सिमम मिलता है। तो सिंपली आप देख सकते हो आपके पास कंप्लीट प्रोफाइल करने का ऑप्शन आ रहा है और आपको इसी पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों ये loan apply करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी केवाईसी वेरिफिकेशन करवानी पड़ेगी, उसके बाद बेसिक इन्फॉर्मेशन सबमिट करनी है और उसके बाद आपको अपनी इंप्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन डालनी पड़ेगी, तभी जो loan है आपके बैंक अकाउंट के अंदर प्रोसेस किया जाएगा। तो भाई सबसे पहले हम अपनी केवाईसी वेरिफिकेशन करवा लेते हैं। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले आपको अपना आधार कार्ड की डिटेल वगैरह डालनी पड़ेगी और अपने पैन कार्ड की डिटेल डालनी है। उसके बाद आपको अपनी एक सेल्फी भी कैप्चर करनी पड़ेगी और सेल्फी कैप्चर करते वक्त आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि आपके चेहरे पे कोई भी ऐसा डिस्ट्रैक्टिंग एलिमेंट नहीं होना चाहिए, आपके चेहरे पे प्रॉपर लाइटिंग वगैरह आनी चाहिए। तो भी आप देख सकते हो हमने सेल्फी यहाँ पे सक्सेसफुल अपलोड कर दी है। उसके बाद ये पूछ रहा है कि आप केवाईसी के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हो, तो हमने यहाँ पे आधार कार्ड लिख दिया और डॉक्यूमेंट नंबर लिखने के बाद आपको सिंपली सबमिट कर देना है और उस डॉक्यूमेंट से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे वेरीफाई करना पड़ेगा। तो भाई आप देख सकते हो वेरिफिकेशन के बाद अब हमको अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन डालनी पड़ेगी, जैसे कि आपका फर्स्ट नेम, मिडिल नेम अगर है तो डाल देना, वरना आपको लास्ट नेम डालना है। उसके बाद अब ये पूछ रहा है कि आपका जेंडर कौन सा है, भाई आप मेल फीमेल अपनी मर्जी के हिसाब से चूज कर सकते हो। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भी बतानी पड़ेगी, यहाँ पे आप कैलेंडर में चूज करके अपनी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना। और उसके बाद आपको सिंपली अपना मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट कर लेना है कि आप सिंगल हो या फिर मैरिड हो। और उसके बाद आपको अपनी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन डाल देनी है, फादर फुल नेम और उसके बाद मदर फुल नेम। तो भाई ये सारी डिटेल डालने के बाद आपको सिंपली सबमिट कर देना है। और बेसिक इन्फॉर्मेशन के अंदर ही आपको अपना एड्रेस वेरिफिकेशन भी करवाना पड़ेगा। भाई यहाँ पे आप देख सकते हो ये साफ साफ कह रहे हैं कि जो एड्रेस आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट में थे वही एड्रेस आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो भाई आपको सिंपली अपना परमानेंट एड्रेस डाल देना है, उसके बाद पिन कोड डाल देना है। और अगर आपका परमानेंट एड्रेस और जो आपका करंट मतलब कि करस्पॉन्डिंग एड्रेस है वो अगर दोनों सेम है तो सिंपली आपको सेम एज परमानेंट एड्रेस पे टिक करके और सिंपली सबमिट कर देना है। अब दोस्तों यहाँ से आपकी इंप्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन चालू हो जाती है। तो भाई सबसे पहले जिस भी कंपनी के अंदर आप काम कर रहे हो उस कंपनी का नाम बता देना, उसका एड्रेस बता देना और उसका पिन कोड बता देना। अब यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि आपको इन हैंड कितनी सैलरी मिल जाती है। उसके बाद आप बता देना आप कौन से पद पे हो, डेट ऑफ ज्वाइनिंग यानी कि कब अपने कंपनी ज्वाइन करी थी, और उसके बाद आपको अपने एम्प्लॉयमेंट प्रूफ के अंदर pay slip, offer letter, joining letter, मतलब जो भी अगर आपके पास कोई भी प्रूफ है तो आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हो। यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट बना के उसको अपलोड करना पड़ेगा। अब दोस्तों जिस भी बैंक के अंदर आपकी सैलरी क्रेडिट होती है वो वाले बैंक की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे सबमिट करनी पड़ेगी, या फिर आप अपना ऑनलाइन स्टेटमेंट भी अपलोड कर सकते हो, वो भाई ज्यादा फास्ट हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले बैंक अकाउंट चूज करने के बाद आप अपना एफसी कोड डाल देना, अकाउंट होल्डर नेम डाल देना, अकाउंट का नंबर डाल के उसे कंफर्म कर देना और आपको सिंपली प्रोसीड कर देना है। और दोस्तों आपके loan लेने से पहले एक चीज मेरी ध्यान से सुन लेना, यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी जो प्रोसेसिंग फीस और लोन मैनेजमेंट फीस है वो ही पचास रुपए से लेके और दो सौ रुपए तक भी जा सकती है। इसमें आप जीएसटी एक्स्ट्रा ऐड कर लेना। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो मैक्सिमम एपीआर है, अब डिपेंड करता है कि आप कितने अमाउंट का loan ले रहे हो, लेकिन जो इसका मैक्सिमम एपीआर यानी कि एनुअल परसेंटेज रेट वो भाई 142% तक गया है। तो भाई मेरी एक बात ध्यान से सुन लेना, अगर आप यहाँ से loan ले रहे हो ना तो भाई आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम एक साल का 142 परसेंट इंटरेस्ट भी देना पड़ सकता है। तो इस बात का आप ध्यान रखना, इसी को कहते हैं एनुअल परसेंटेज रेट, यानी कि आप टोटल मिला जुला के charges, hidden fees, processing fees सब मिला जुला के आपको 142 परसेंट तक का इंटरेस्ट लगाया जा सकता है। सो गाइस I hope आप हिडन चार्जेस को समझ गए होंगे। तो फिर चलो अभी हम अपना बैंक अकाउंट भी वेरीफाई करवा लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो सिंपली आपको टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करके उसके बाद प्रोसीड कर देना है। और दोस्तों उसके बाद आपको बताना पड़ेगा कि आप ये loan किस पर्पज के लिए ले रहे हो। देखो भाई अगर इनमें से कोई हो तो बता देना, वरना आप अदर पे सिलेक्ट करके उसे कंटिन्यू कर सकते हो। अब दोस्तों इस पेज पे जितनी भी टर्म एंड कंडीशन है आपको सबको एक्सेप्ट कर लेना है, उसके बाद प्रोसीड कर देना। अब यहाँ पे आपको देख सकते हो आपको एक कॉन्ट्रैक्ट भी दिया जा रहा है, सिंपली आपको व्यू कॉन्ट्रैक्ट पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपके पास ऐसा कॉन्ट्रैक्ट करके आ जाएगा, या फिर हम उसको लोन एग्रीमेंट भी बोल सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ पे एक्सेप्ट कर देना है, उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी हमारा बैलेंस है वो हमारे बैंक अकाउंट के अंदर प्रोसेस कर दिया गया है। लेकिन भाई यहाँ पे आप ये भी देख सकते हो यहाँ पे जो आपका टाइमिंग है वो थर्टी मिनट दिखा रहा है, तो आपको आधे घंटे का वेट करना है, उसके बाद ही पैसा आपके बैंक अकाउंट के अंदर आएगा। लेकिन भाई loan Apply करने से पहले जो मैं बताने वाला हूँ उसको बड़े ध्यान से सुन लेना एक बार। और दोस्तों अगर आप मेरे से पूछोगे कि हमें loan के लिए अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, तो भाई देखो यहाँ पे मैं आपको एक चीज बोलना चाहूंगा। सबसे पहले तो भाई इस एप्लीकेशन के अंदर मेरे को दो से तीन कमी लगती है। सबसे पहली कमी तो भाई आपको यहाँ पे ज्यादा अमाउंट का loan नहीं मिलेगा, ज्यादा टेन्योर का loan नहीं मिलेगा। और उसके बाद तीसरी चीज ये भी है कि अगर आप इसमें एक बार अप्लाई कर देते हो ना तो भाई यहाँ से आपको कॉल वगैरह भी आती रहती है, सर loan ले लो, loan ले लो। उसके बाद भाई यहाँ पे जो मेरी प्रोसेसिंग फीस और मतलब जो भी चार्जेस वगैरह हैं वो भाई मेरे को थोड़े से हाई लगे, क्योंकि आप देख सकते हो एपीआर भी 142% का है। और मतलब कि मेरे अकॉर्डिंग या फिर जितने भी फाइनेंशियल एडवाइजर या फिर जितने भी कह सकते हो उनके अकॉर्डिंग अगर एपीआर आपका 40% या फिर 35% से ऊपर होता है ना तो भाई आप यकीन मानो फ्यूचर में जाके वो loan आपको बहुत ज्यादा महंगा पड़ सकता है। और दोस्तों यहाँ पे इन्होंने साफ साफ मेंशन कर रखा है कि ये लोग सिर्फ स्टूडेंट और सैलरीड प्रोफेशनल को ही loan प्रोवाइड करते हैं। अभी हम सैलरीड प्रोफेशनल को साइड में रखते हैं, लेकिन भाई अगर बात आती है स्टूडेंट की तो भाई ये मेरी एक बात ध्यान से सुन लेना। ये लोग पता है क्या करते हैं, ये लोग छोड़ो, मार्केट के अंदर भाई बहुत सारी लोन एप्लीकेशन है। अगर आप loan ले लेते हो ना सात दिन के लिए, आठ दिन के लिए या फिर दो हफ्तों के लिए भी, तो भाई उससे पहले आपको परेशान करने लगेंगे। मैं mpokket की बात यहाँ पे नहीं कर रहा, मैं आपको पहले क्लियर कर दूं, बहुत सी मार्केट के अंदर एप्लीकेशन है वो भाई आपके साथ हरासमेंट करने पे उतर आती है। और अगर आप स्टूडेंट हो ना भाई आप कुछ भी नहीं कर सकते वहां पे। और भाई आप सोच के देखो कि अभी तो आप कुछ इनकम भी नहीं कर रहे, तो आप पैसों का जुगाड़ कहां से करोगे। तो भाई देखो मेरे कहने का मतलब साफ सीधी यही है, इन छोटे मोटे एप्लीकेशन से छोटे मोटे अमाउंट का loan लेके उसको डबल और ट्रिपल करके भरने की बजाय आप अपने पेरेंट्स के थ्रू भी पैसा ले सकते हो। सिंपली भाई आप उनको जरूरत बता के पैसा दे देंगे भाई। और भाई एक मजे की बात बताता हूं, आपके पेरेंट्स जब आपको पैसा देंगे ना तो ऐसा भी नहीं है कि साठ से आठ दिन के अंदर वो आपको फोर्स करने लगेंगे कि भाई हमें अपना पैसा वापस करो, ना ही वो इंटरेस्ट लगाएंगे। तो भाई इस बात को थोड़ा ध्यान से समझना और अपनी सोच समझ के हिसाब से ही loan Apply करना। बस भाई इतना था आज किसी वीडियो के अंदर। वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना।